हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल में देखकर पता लगा ही लिया होगा कि आज किस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि पहले क्या होता था, ayushman card उन व्यक्तियों के बनाए जाते थे जिनका जो कि अंत्योदय कार्ड होता था, या दोस्तों लेबर कार्ड होता था, या दोस्तों उनका पहले से ही लिस्ट में नाम होता था, उन्हीं व्यक्तियों का जो कि दोस्तों ayushman card बनता था और जो कि उन्हीं व्यक्तियों का ayushman card बनाया जाता था। लेकिन दोस्तों, अब आप स्वयं से घर बैठे अपने खुद से अपना ayushman card बना पाएंगे। वो किस प्रकार से दोस्तों, जिनका पात्रग्रस्ती जो ही राशन कार्ड है, पात्रग्रस्ती में नाम है, उन सभी व्यक्तियों का अब इस पोर्टल के माध्यम से जो कि ayushman card बनेगा। और दोस्तों, भारत सरकार की तरफ से ये दोस्तों पोर्टल नया जो कि लॉन्च कर दिया गया है। तो अब इस पोर्टल के माध्यम से आप स्वयं घर बैठे अपने खुद से अपना ayushman card बना सकते हैं, जिसकी मदद से आपको पाँच लाख तक का जो कि स्वास्थ्य बीमा यानी आपको मिलेगा सरकार की तरफ से। तो दोस्तों, किस प्रकार से आप बनाएंगे सारा कुछ प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी के लिए टाइम टू टाइम लाते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ayushman card बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस पोर्टल पे आ जाना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे। तो यहाँ पे दो ऑप्शंस मिलते हैं, बेनिफिशरी और ऑपरेटर का। अगर आप दोस्तों स्वयं से बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे बेनिफिशरी पे टिक करेंगे, खुद का अपने आप स्वयं बना सकते हैं। अगर आपका पात्रग्रस्ती में राशन, पात्रग्रस्ती का राशन कार्ड है तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पे वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। वेरिफिकेशन पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ओटीपी भेज दिया जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। तो दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर जैसे आप वेरिफिकेशन करेंगे, ओटीपी को आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आपका मोबाइल नंबर कुछ अंक दे दिए गए हैं। यहाँ पे ओटीपी वाले बॉक्स में आपको ओटीपी फिलअप करना है। ओटीपी फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे दोस्तों नीचे बॉक्स मिल रहा है, यहाँ पे आपको आप कैप्चा को फिलअप करेंगे, जो कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को आप सही सही से फिलअप करेंगे। कैप्चा फिलअप करने के बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप दोस्तों लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको इस प्रकार से पेज जो कि ओपन होगा तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आप ऑल इंडिया के लिए यहाँ पे ayushman card बना सकते हैं। आप किसी भी राज्य से हैं, आप यहाँ से ayushman card बना सकते हैं इस पोर्टल के माध्यम से। तो यहाँ पे दोस्तों आप अपना स्टेट यानी राज्य सिलेक्ट करेंगे, जो भी राज्य है आपका यहाँ लिस्ट में नाम देखकर अपना राज्य सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों राज्य सिलेक्ट करने के बाद आपको दोस्तों इस प्रकार से पेज रिलोड होगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको pmjay आपको ऐसे ही रहने देना है इस पर। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे pmjay पे रहने देंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे दोस्तों आप डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका ज़िला है यहाँ से आप अपने ज़िले का यानी डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे। सारे डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से आपको सिलेक्शन कर लेना। सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सर्च बाई का ऑप्शंस मिलता है, यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सिलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप किस प्रकार से आप आज जो कि ayushman card बनाना चाहते हैं, फैमिली आईडी से बनाना चाहते हैं या आधार कार्ड से सर्च करना चाहते हैं या नेम से सर्च करना चाहते हैं।
या दो, दोस्तों लोकेशन रूरल से सर्च करना चाहते हैं या लोकेशन अर्बन से सर्च करना चाहते हैं, किस प्रकार से आप यहाँ पे दोस्तों सर्च करना चाहते हैं उस प्रकार से यहाँ पे आपको ऑप्शन सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम जो भी पास्तग्रस्ती है, अंत्योदय कार्ड और पास्तग्रस्ती यानी जो भी दोस्तों पास्तग्रस्ती के कार्ड होते हैं वो अलग होते हैं, अंत्योदय कार्ड अलग होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम फैमिली आईडी पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपके पास अंत्योदय कार्ड है तब भी आपको फैमिली आईडी कार्ड ही यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर पास्तग्रस्ती कार्ड है तब भी यही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको राशन कार्ड नंबर फिलअप कर देना है, यानी दोस्तों अपना फैमिली आईडी कार्ड यहाँ पे जो कि नंबर है उसको यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है, यानी यहाँ पे इंटर कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम जो भी फैमिली आईडी कार्ड नंबर है यानी राशन कार्ड नंबर है उसको यहाँ पे दोस्तों फिलअप करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप जो भी है family ID card, ration card जो भी है, अंत्योदय पास ग्रस्ती जो भी हैं, सारे जो कि राशन कार्ड से अब ayushman card बनाए जा रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों सभी के ayushman card जो कि बनेंगे, इस सरकार की तरफ से जो कि आदेश दे दिया गया, सभी के ayushman card जिनके पास अंत्योदय कार्ड है उनका भी बनेगा और जिनके पास पास ग्रस्ती है उनका भी यहाँ पे जो भी ayushman card बनेगा। तो यहाँ पे दोस्तों अपना जो कि राशन कार्ड नंबर फिलअप करेंगे। राशन कार्ड नंबर फिलअप करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है सर्च का, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे जो भी डिटेल है, जो भी बेनिफिशरी का डिटेल सारा ओपन हो जाएगा। जिनके नाम पे राशन कार्ड है उनका सारा डिटेल यानी सारे सारा परिवार का डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। जितने भी यूनिट राशन कार्ड पे जो कि ऐड हैं सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको किनका जो कि ayushman card बनाना है उन व्यक्ति को यहाँ पे आपको क्या करना है, उनका डिटेल देखना है और कहाँ पे दोस्तों उनका नाम है सारा यहाँ पे जो कि देख लेना है। उसके बाद उस नाम के सामने आपको क्या करना है, एक ऑप्शन आपको यहाँ पे नज़र आएगा ई के वाई सी का। जैसा कि यहाँ पे कर्सर लाएंगे तो ई के वाई सी का ऑप्शन से नज़र आ जाएगा। इसी वाले ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों उनका आधार नंबर जो भी है दोस्तों यहाँ पे शो हो जाएगा। उसको आप यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे और वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसको आपको I agree कर देना है। I agree करेंगे उसके बाद में यहाँ पे दोस्तों आपको अलाउ वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे आप अलाउ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो कि आधार नंबर जो कि ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको आधार वेरिफिकेशन करना है। तो दोस्तों आपका आधार नंबर शो कर दिया गया है, इस प्रकार से आप देख रहे होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों ओटीपी भी जाएगा, जो भी आधार कार्ड से आपका नंबर रजिस्टर्ड है मोबाइल नंबर, उस नंबर पे ओटीपी जाएगा। तो उसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे दिया गया आधार ओटीपी, आप ऊपर ऑप्शंस देख रहे होंगे आधार ओटीपी का। तो यहाँ आधार ओटीपी वाले ऑप्शंस पे एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आधार ओटीपी ग्रीन टिक यानी दोस्तों ए, आपको इस प्रकार से शो हो जाएगा। इस पर आपको एक बार क्लिक करेंगे, इस प्रकार से प्रोसेसिंग लेगा और उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेज दिया जाएगा जिसमें आपका जिस आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है।
उसके बाद इसमें आपको वो ओ टी पी फिलअप कर देना है जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे गया है। तो मैं ओ टी पी फिलअप कर लेता हूँ। ओ टी पी फिलअप करने के बाद यहाँ पे इस प्रकार से प्रोसेसिंग लेगा। इस प्रकार से आपको ऑथेंटिकेट एक ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पे ऑथेंटिकेट पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों आप ऑथेंटिकेट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपको जो कि नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। थोड़ा दोस्तों प्रोसेसिंग चल रहा है इस प्रकार से, जो कि दोस्तों नेट थोड़ा स्लो है। तो इस प्रकार से अन्य जो भी डिटेल है सारा डिटेल इस प्रकार से नेक्स्ट पेज में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सारा डिटेल दिया गया है, यहाँ पे सारा कुछ आपको प्रोफाइल वाइज प्रोफाइल वाइज यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको यहाँ पे ई के वाई सी करना है। तो जिन व्यक्तियों का आपने आधार जो कि वेरिफिकेशन किया था उनका यहाँ पे आपको ई के वाई सी करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप किस प्रकार से जो कि के वाई सी करेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों आप जो कि ओ टी पी के माध्यम से करेंगे या दोस्तों फिंगरप्रिंट के माध्यम से करेंगे या आईरिस के माध्यम से करेंगे, किस प्रकार से करेंगे उस ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्शन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्या है जो कि बायोमेट्रिक से करने वाले हैं, तो यहाँ पे ई के वाई सी। तो यहाँ पे दोस्तों हम फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शंस पे टिक कर देंगे। फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पे टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपका आधार नंबर शो हो जाएगा। यहाँ पे आपको अलाउ यानी वेरीफाई करना है, वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एग्री करेंगे और यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे अलाउ पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से प्रोसेसिंग लेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट अटैच कर देना है, यानी दोस्तों अपना जो कि बायोमेट्रिक अटैच करके रखना है जो कि अपने लैपटॉप कंप्यूटर में। इस प्रकार से प्रोसेसिंग लेगा। प्रोसेसिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि दोस्तों सर्वर थोड़ा स्लो है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। इस प्रकार से आपका मशीन जो कि अटैच हो जाएगा और आपका बायोमेट्रिक हो जाएगा, लाइट जल जाएगा। इस प्रकार से आप जो कि जो भी आधार कार्ड डिटेल है सारा फेच हो जाएगा इस प्रकार से। तो यहाँ पे दोस्तों आपका फ़ोटो भी शो हो जाएगा जो आधार कार्ड में है। उसके बाद दोस्तों इधर आपको एक नया फ़ोटो लेना है, जो भी रियल टाइम में फ़ोटो है, यहाँ पे आपको कैमरा पे क्लिक कर देना है और इस प्रकार से आपको एक फ़ोटो कैप्चर कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपको फ़ोटो कैप्चर करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड कर प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर फ़ोटो सही से नहीं आया तो यहाँ पे दोस्तों न्यू जो कि पिक्चर पे क्लिक करके भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर दिया है। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो कि पिक्चर यहाँ पे यानी फ़ोटो आपका यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप दोस्तों एक नया फ़ोटो लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको do you have mobile number, दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास मोबाइल नंबर है तो यस पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन होगा, आप यहाँ पे मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। अगर दोस्तों नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। तैसे जैसे ही नो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे वो रिमूव रिमूव हो जाएगा जो ऑप्शन मोबाइल नंबर डालने का। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर जो कि डाल दीजिएगा अच्छा रहेगा। यहाँ पे यस पे आपको क्लिक कर देना है और यस पे क्लिक करने के बाद ही आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे दर्ज करेंगे।
तो दोस्तों हम यहाँ पे मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद दोस्तों आपको वेरीफाई भी करना है। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर जो कि ज़रूर डालें ताकि किसी भी प्रकार की नेक्स्ट जो भी आगे आने वाली दिक्कत ना हो। तो मोबाइल नंबर डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेंगे। तो वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार से प्रोसेसिंग लेगा। तो इस प्रकार से मोबाइल नंबर जो कि वेरीफाई होगा तो यहाँ पे दोस्तों आपको मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिलअप करना है, जो भी आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया है। उस ओटीपी को दोस्तों यहाँ पे आप ओटीपी वाले बॉक्स में इंटर करेंगे। जैसा कि दोस्तों हम यहाँ पे ओटीपी इंटर कर लेते हैं। उसके बाद इस प्रकार से आपका मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको ईयर ऑफ बर्थ पे क्लिक करना है। सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अपना बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जो भी आपका बर्थ है यहाँ से आपको लिस्ट में देखकर अपना सही सही से बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। जितना भी आपका उम्र है यानी बर्थ है यहाँ से आपको सिलेक्शन कर लेना है। बर्थ सिलेक्शन करने के बाद आप दोस्तों मैं सबसे पहले यहाँ पे बर्थ सिलेक्ट सिलेक्शन कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों फादर्स हस्बैंड जो भी है दोस्तों यहाँ पे नाम को सिलेक्शन करेंगे। अगर महिला का है तो यहाँ पे हस्बैंड का सिलेक्शन करेंगे। अगर दोस्तों पुरुष है तो वहाँ उस केस में यहाँ पे आपको फादर्स का सिलेक्शन करना है। इसी प्रकार से आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे, हस्बैंड वाइफ जो भी है यहाँ पे आपको फादर्स सिलेक्शन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पिन कोड वाले बॉक्स में यहाँ पे आपका पोस्टल कोड अपना जो भी एरिया का पिन कोड है यहाँ पे दर्ज करेंगे, जो भी पोस्टल कोड है। पोस्टल कोड को दर्ज करने के बाद यहाँ पे आपका स्टेट ऑटोमेटिक पहले से फेच होगा, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट भी पहले से फेच होगा। यहाँ पे दोस्तों अब आपको रूरल अर्बन किस क्षेत्र से आते हैं, ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं या शहरी क्षेत्र से आते हैं, उस अकॉर्डिंग आप उस प्रकार से अपना सिलेक्शन कर लीजिएगा। आप अगर रूरल से हैं तो रूरल, अगर आप दोस्तों अर्बन से हैं तो अर्बन से आप जो कि यहाँ पे आपको सिलेक्शन करना है, यानी आप किस क्षेत्र से हैं, शहरी क्षेत्र से या दोस्तों आप जो कि ग्रामीण क्षेत्र से, उस प्रकार से उस अकॉर्डिंग से यहाँ पे आपको सिलेक्शन कर लेना है। तो दोस्तों इस प्रकार से सारी डिटेल को यहाँ पे आपको फिल कर देना है। यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप जो भी आपका ब्लॉक है यहाँ पे अपना ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी है यहाँ पे लिस्ट में आप नाम देखकर सारा जो कि ब्लॉक यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे आप ब्लॉक का नाम यहाँ पे दे सकते हैं, यानी सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे विलेज, जो भी आपका विलेज है, गांव है, यहाँ पे आपको अपना गांव सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप रूरल पे सिलेक्ट किए हैं तो यहाँ पे आपको विलेज शो हो जाएगा, तो विलेज आप अपना यहाँ पे गांव सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर दोस्तों आप जो भी अर्बन से सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ वहाँ पे आपको मोहल्ला कस्बा जो कि ऑप्शंस आ जाएंगे, तो इस अकॉर्डिंग आप मोहल्ला कस्बा जो कि सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके बाद अब यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे साइट का प्रॉब्लम है, अभी प्रॉपरली तरीके से ये साइट वर्क नहीं कर रही है। अगर दोस्तों जैसे ही साइट वर्क करेगी तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहीं से बड़ी अच्छी तरीके से अपना स्वयं का ayushman card बना सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय।